आज के क्लास में पढ़ेंगे कुछ ऐसे शब्दों को जो वाकई में अंग्रेजी की जान है, क्योंकि ये आपको वाक्यों को सही तरीके से फ्रेम करने में हेल्प करता है। और चलिए तो क्लास को शुरू करते हैं। हे एवरीवन, स्वागत है आपका आज के क्लास में। आज के वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम, आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको यहाँ पर जो भी क्लासेस आती हैं वो मिलती रहे। और जो लोग भी रोज क्लास अटेंड करते हैं उनको thank you. और चलिए क्लास को लाइक कर दीजिए और क्लास को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहला शब्द है वाई, जो कि एक डब्ल्यू एच वर्ड है। डब्ल्यू एच वर्ड की कैटेगरी में आता है। डब्ल्यू एच वर्ड कुल नौ होते हैं, उसके ऊपर क्लास मैंने ऑलरेडी करा रखी है तो आप जाके देख सकते हैं। डब्ल्यू एच वर्ड की श्रेणी में से आता है शब्द वाई और इसका इस्तेमाल जो है सवाल पूछने के लिए किया जाता है। जब भी आप अपने सवाल में क्यों कर पूछना चाहते हो और वो कारण से संबंधित हो तो आप वाई का यूज करते हैं। जैसे आप क्यों चले गए, वाई डिड यू गो. आप क्यों चले गए, why did you go. Change, अगला वर्ड है चेंज। चेंज का मतलब होता है बदलना या बदलाव, दोनों ही तरीकों से यूज होता है। बदलना या बदलाव, ये दोनों तरीकों से यूज होता हुआ आपको दिख जाएगा, तो घबराइएगा नहीं दूसरा तरीका देख करके, है ना। जैसे अपनी कलम बदलो, चेंज योर पेन। अब देखो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन के तौर पर भी यूज हो गया, जहां पर हमने बदला, बदलना, बदलाव और तीसरा जाना बदल, बदलो, है ना, इंस्ट्रक्शन के तौर पर यहाँ पर यूज हुआ। तो मोटा मोटी चेंज जो है वो बदलाव को ही बोलते हैं, बदलने को ही बोलते हैं। वो फॉर्मेट कोई सा भी हो सकता है, लेकिन आपको ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि अच्छा बदलने की बात हो रही है मतलब चेंज वर्ड यहाँ पर यूज होगा। तो दिस इज कॉल्ड कि अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप हो रही है अंग्रेजी की। देखो अंग्रेजी बोलने के लिए जितने रूल्स रेगुलेशंस और आपको नियम कानून जरूरत होते हैं वो तो है ही, वो तो जरूरत है ही, उन वहां पर तो आप कॉम्पो कर ही नहीं सकते, कॉम्प्रोमाइज वहां पर आप कर ही नहीं सकते। लेकिन एट द सेम टाइम एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना भी जरूरी है, बिकॉज जो एक जरूरत होती है ना कि सीख लिया सब पर बोल नहीं पा रहे हैं, ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो मैं सुनती रहती हूँ हमेशा, और ये जेन्युइन प्रॉब्लम है, ये अकेले आपके साथ नहीं हो रही है, ये बतेरे लोगों के साथ हो रही है और ये जेन्युइन प्रॉब्लम है। तो इसको सॉर्ट आउट कैसे करें? प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है मैम, हमें भी पता है प्रॉब्लम है, पर सॉर्ट आउट कैसे करें ये कौन बताएगा? मैं हूं ना, मैं बताऊंगी। एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करो, अंग्रेजी से थोड़ा प्यार करो, थोड़ा सा अपनाओ यार इस भाषा को, ठीक है। तो जाके के ना एक बढ़िया अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, म्यूचुअल एक रेस्पेक्ट होती है ना वो डेवलप होगी, भाषा भी आपकी रेस्पेक्ट करेगी और आपको भी इसकी रिस्पेक्ट करनी है। अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, आराम से आप अंग्रेजी बोल पाओगे। फ्लुएंसी क्या है कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, आराम से आ जाती है अंडरस्टैंडिंग डेवलप होते के साथ ही। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। अगला है वेंट। वेंट का मतलब होता है चला गया। वेंट का क्या मतलब होता है? वेंट का मतलब होता है चला गया। जैसे आप कहते हैं ही वेंट, वह चला गया, ही वेंट, वह चला गया, ही वेंट।
नीड, जरूरत या आवश्यकता के तौर पर इसका इस्तेमाल वाक्य में किया जाता है। जैसे हमें उसकी आवश्यकता है, वी नीड दैट, हमें उस चीज की आवश्यकता है या उसकी आवश्यकता है, वी नीड दैट। अब यहाँ पर हिंदी जो है वहां पर उसकी जहां पर इस्तेमाल हो रहा है ये ना, यहाँ पर अब ये समझने वाली बात है कि यहाँ पर उसकी जो है वो व्यक्ति के लिए यूज कर रहे हैं या किसी सामान के लिए यूज कर रहे हैं, ये उस पर्टिकुलर सिचुएशन में आपको होना पड़ेगा, ठीक है। आप वहां पर हो, आप समझ जाओगे कि हाँ भाई चलो यहाँ पर इंसान की बात हो रही है, यहाँ पर सामान की बात हो रही है। पर अंग्रेजी में कैसे करोगे? अंग्रेजी में अगर आप दैट का यूज कर रहे हो मतलब सामान, और यहां पर अगर हिम और हर का यूज कर रहे हो तो वो इंसान, ठीक है। ये है होती है अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि हिंदी में मेंशन नहीं किया चल गया, अंग्रेजी में करना पड़ेगा, ठीक है। अगेन इस्तेमाल होता है फिर, अगेन मतलब का मतलब होता है फिर, फिर से, दोबारा, ऐसे है ना। जैसे उसने फिर किया, he again did it. Near निकट या पास, नजदीक जो कह लीजिए, इस सारे जगहों पर नियर का ही यूज होता है। हम घर के नजदीक हैं, हम घर के निकट हैं, हम घर के पास है, we are near to home, ठीक है, we are near to home. फिर है आ, हमने इसे खुद किया, यहां पर इस्तेमाल होता है खुद की जगह पर सेल्फ का। किसका यूज होता है? सेल्फ। जैसे हमने इसे खुद किया, we did it our self, we did it our self. फिर है पार्ट, जिसका मतलब होता है हिस्सा, पार्ट यानी कि हिस्सा। जैसे ये मेरे काम का हिस्सा है, it is part of my job, ये मेरे काम का हिस्सा है, it is part of my job. Made, इसका मतलब होता है बनाया। मेड का मतलब क्या होता है? मेड का मतलब होता है बनाया, ठीक है। अब मेड कहां पर यूज होगा ये समझ लो, जहां पर आप कुछ फॉर्म कर रहे हो, है ना, फॉर्म कर रहे हो, जहां पर आप कुछ कंस्ट्रक्ट मतलब कुछ बना रहे हो, तो आप वहां पर मेड का यूज करते हो, ठीक है। जैसे ये केक किसने बनाया, हु मेड दिस केक, ये केक किसने बनाया, who made this cake. Where इस्तेमाल होता है जगह के लिए, जहां, कहां, दोनों ही तरीकों से इस्तेमाल हो जाता है। तो आपको इस्तेमाल इसका ध्यान कैसे रखना है, इसका इस्तेमाल का, इसको सिंपल सिंपल सा लॉजिक है इसके इस्तेमाल का ध्यान रखने के लिए। जब आप सवाल पूछ रहे हो तो कहाँ का यूज करो, जब आप स्टेटमेंट दे रहे हो तो जहां का यूज करो। लेकिन उसके साथ ही आपको ख्याल रखना है कि वेयर जो है डब्ल्यू एच वर्ड की श्रेणी में आता है, सवाल पूछने के लिए यूज किया जाता है, नॉर्मल स्टेटमेंट्स में भी यूज किया जाता है, और साथ ही साथ ये जगह यानी कि लोकेशन के बारे में बात करता है। मेरी किताब कहाँ है, वेयर इज माई बुक. अब किताब की लोकेशन के बारे में बात हो रही है, तुम्हारी किताब अलमारी में है, तुम्हारी किताब तुम्हारे टेबल पे है, तुम्हारी किताब तुम्हारे बैग में है, ठीक है, लोकेशन की बात हो रही है, जगह की बात हो रही है। फिर है फ्यू, जिसका मतलब होता है थोड़ा या कुछ। आ, कुछ बिस्किट, फ्यू बिस्किट्स, है ना। अब देखो फ्यू का ना मतलब समझो। आ, देखा है मैंने कई लोगों को लिटिल और फ्यू में कंफ्यूज होते हुए। आप फ्यू को समझ लो, लिटिल अपने आप समझ आ जाएगा। फ्यू तभी इस्तेमाल करोगे जब ऐसी चीज के लिए बात कर रहे हो जिसको गिन सको, काउंटेबल। बिस्किट गिन सकते हो, दो बिस्किट चाहिए, चार बिस्किट चाहिए, छह बिस्किट चाहिए, एक बिस्किट चाहिए, एक पैकेट बिस्किट चाहिए, है ना। तो मेंशन कर रहे हैं, क्वांटिटी को मेंशन करो, क्वांटिटी को गिन सको, है ना। तो हमने क्या किया, फ्यू बिस्किट्स, फ्यू बिस्किट्स, ठीक है। तो मेंशन क्वांटिटी आप कर सकते हो, गिन सकते हो उस चीज की, तो फ्यू का यूज कर लेना। फिर है विथ, जिसका मतलब होता है साथ, साथ में या लेकर, जैसे उसके साथ जाओ, गो विथ हिम। विल इस्तेमाल होता है फ्यूचर वाले वाक्यों में, याद रखना, और ये ऐसे वाक्यों में दिखेगा आपको जिसके अंत में गा गे गी दिखे आपको। वह आएगा, ही विल कम, वह आएगा, ही विल कम. फिर है हु, जिसका मतलब होता है कौन या जो, जैसे कौन आया, हु केम, ये इन पर्सन यूज होता है, मतलब किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हो, डिस्कस कर रहे हो, क्वेश्चन का आदान प्रदान कर रहे हो, तब यूज करते हैं। फिर है व्हाट, जिसका मतलब होता है क्या, जैसे क्या हुआ, व्हाट हैपेंड। वेल, अच्छा, अच्छी तरह से या सही, आ, इन सब के जगह पे यूज होता है। उन्होंने अच्छा किया, ही डिड वेल, और वेल का एक मतलब कुआं भी होता है, ठीक है। कुआं जानते हो ना, कुआं, पानी निकलता है उसमें से, है ना, कुआं, ठीक है। फिर है वॉज, यूज होता है पास्ट में और उस वाक्य में दिखेगा जिसमें अंत में था या थी या थे दिख रहा हो। वह एक छात्र था, ही वॉज अ स्टूडेंट, वह एक छात्र था, he was a student. Want मतलब होता है चाहना, ख्वाहिश करना, कोई चीज चाहिए तो हम वांट का यूज करते हैं। मुझे ये कलम चाहिए, आई वांट दिस पेन, मुझे ये कलम चाहिए, मतलब अपना थोड़ा सा ये हो कि रिजिड हो कि नहीं, चाहिए मेरे को, चाहिए मेरे को, तो वांट वर्ड का यूज करते हैं। देखो ये जरूरत नहीं है, ये चाहिए, तो जरूरत और चाहिए दोनों में फर्क होता है, ये फर्क समझना होगा। हिंदी में अपन समझते हैं, अंग्रेजी में समझोगे फ्लुएंट उसी दिन बन जाओगे। लिटिल, थोड़ा या कुछ, कहा था फ्यू समझ जाओगे तो लिटिल अपने आप समझ आ जाएगा। बोला था ना अभी थोड़ी देर पहले, क्यों बोला था, फ्यू के बारे में क्या बोला था सबसे पहले तो ये मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है, अगर तुमको याद है तो। खैर बता देती हूँ। फ्यू जो है वो काउंटेबल चीजों के साथ यूज होता है, बिस्किट के साथ यूज किया था हमने, चार बिस्किट, छह बिस्किट, दस बिस्किट, राइट। लिटिल यूज होता है जहां पर क्वांटिटी आप नहीं माप सकते हो, जैसे पानी, लिटिल वाटर, थोड़ा पानी, लिटिल वाटर, राइट, जहां पर नहीं माप सकते, अनकाउंटेबल चीजों की बात हो रही है तो वहां पर लिटिल का यूज करते हैं। फिर वे, वे सब, उन्होंने, वे लोग, दे का यूज करते हैं, वे छात्र हैं, दे आर स्टूडेंट्स, बहुत आसान है। देयर वहां या उधर, मेरा बैग वहां है, देयर इज माई बैग, यहां से वहां गायब है, मेरा बैग वहां है, देयर इज माई बैग, ये भी लोकेशन की बात करता है और आपसे थोड़े से दूर वाले लोकेशन की बात करता है, ठीक है।
देयर उनका, उनकी, इनका, इनके, अगर किसी पर्सन के बिलोंगिंग की बात कर रहे हो, उसके सामान की बात कर रहे हो, उसके चीज की बात कर रहे हो, जैसे ये उनका बैग है, इट इज देयर बैग, ये उनका बैग है, इट इज देयर बैग। कहा, सेड का यूज होता है, जैसे उसने मुझसे कहा, he said to me. To बहुत या भी दोनों ही जगहों पर यूज कर सकते हैं। भी जो है वो इंक्लूड करने के लिए होता है, बहुत जो है वो एम्फोसाइज करने के लिए होता है। वो बहुत होशियार है, ही इज टू स्मार्ट। वो बहुत होशियार है, ही इज टू स्मार्ट। जल्द जल्द ही शीघ्र इस्तेमाल होता है सून, मैं जल्द आऊंगा, I will come soon. Now अभी या अब, जैसे वह अभी आएगा, ही विल कम नाउ। आप अभी इस मोमेंट की बात कर रहे हो तो नाउ का यूज करोगे, ठीक है। न्यू नया या नई, ये नया है, this is new, now new, confuse होते हैं लोग, ठीक है। तो लीजिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने कुछ ऐसे शब्दों को किया, रैंडम पिक्स थे ये शब्द जो आपको here and there दिख जाएंगे यूज होते हुए। और अगर गलती से भी आप इनमें से किसी एक का मतलब या दो का मतलब नहीं जानते हो और इवेंचुअली वही यूज हो रहा है आपके आसपास या सामने, तो फिर जो है दिक्कत आती है, समझ हमें नहीं आता इस वजह से। तो ना अंग्रेजी थोड़ी बहुत अगर आती भी हो तो भी ना रैंडम ऐसे वर्ड्स वाले क्लासेस आपको करने चाहिए। रीजन बीइंग इनमें से कुछ शब्द ऐसे होंगे जो आपको ऑलरेडी आते हैं, विच इज गुड, आपका रिवीजन हो गया, और कुछ ऐसे होंगे जो आपको नहीं आते हैं, अगेन ग्रेट कि आप जो है वो समझ गए, आपको नया पता चला है ना। तो ऐसे करके आप अपनी इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर सकते हो, नहीं तो फिर अंग्रेजी सीखने के क्रम में पूरी जिंदगी खत्म हो जाएगी, कभी भी अंग्रेजी फ्लुएंट नहीं कर पाएंगे, थक हार करके छोड़ देंगे, फिर कुछ और करने लगेंगे, है ना। नहीं, ये ऐसा नहीं करना है, अपने को कुछ ऐसा बनाना है कि जो चीज सोच लिया सीखनी है वो सीखनी है, चाहे जैसे भी हो, है ना। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके फटाफट से बता दो। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर देना। Sanreeti English Academy आप देख रहे हो, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब नहीं किया है और नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसा डेटा से हमें पता चलता है कि बहुत सारे लोग हैं जो रोज क्लास को अटेंड करते हैं, रोज क्लास देखते हैं, रोज अटेंड करते हैं, पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज रिक्वेस्ट काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब कर रखे हैं, जो रोज अटेंडेंस लगाते हैं, उनको तहे दिल से शुक्रिया। और क्लास को लाइक कर दिया करो यार, आगे शेयर कर दिया करो। इसके अलावा हमारी कोर्सेज जैसे बेसिक से प्रो, स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, इंग्लिश राइटिंग का कोर्स, ग्रामर का कोर्स, रीडिंग का कोर्स और ये ई बुक्स, ये सब अवेलेबल हैं Sanreeti English Academy ऐप पर। डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा इस ऐप को, ताकि आपको जो है टाइम टू टाइम पता चलता रहे किस कोर्स में ऑफर चल रहा है, कौन सा कोर्स फ्री हो गया है, किसकी वैलिडिटी बढ़ गई है, वगैरह वगैरह। और कोई दिक्कत अगर आती है पेड कोर्स से संबंधित तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं जानकारी के लिए।
आप ई बुक्स यहाँ से ले सकते हैं। सारी पीडीएफ वाली किताबें हैं तो आपको इनको डाउनलोड करना पड़ेगा। फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम और व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। रोज जैसे ही यूट्यूब पर क्लास आती है वैसे ही व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर भी क्लास आपको आ जाती है, तो आपको आ, मतलब दिक्कत नहीं होगा, आप अपने मोबाइल से सीधे सीधे आप क्लासेस को अटेंड कर सकते हो। मैं आपसे मिलूंगी आपके अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti English Academy.